हाँ तो वेलकम फ्रेंड्स, आज जो हम लोग पोस्टर लिखने वाले हैं वो फिगर देख के आपको लग रहा होगा कि किस चीज़ पर पोस्टर हम लोग लिखने वाले हैं, क्योंकि पिछले क्लास में जो मैं आपको पढ़ाया हूं, मैं पोस्टर पढ़ा, पोस्टर का पार्ट वन मैं आपको पढ़ा चुका हूं, जिसमें पोस्टर का definition, types of poster, poster का फॉर्मेट और दो तरीका से पोस्टर लिखने का मैं बता चुका हूं। दो पोस्टर मैं उसमें लिखने का तरीका मैं बता चुका हूं, ठीक है। आप अगर उस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो आप जाके पहले उसको देखें, उसके बाद इसको देखेंगे, या उसको नहीं भी देखे हैं तो देखे हैं, इसको डायरेक्ट भी देखेंगे तो टोटल बात समझ में आएगा कि क्या चीज़ पोस्टर में करना होता है ऐसे। तो सबसे पहले आप किसी भी पोस्टर को लिखे तो उस पोस्टर से रिलेटेड जो होता है, से ड्राइंग जो देख रहे हैं ये अनअवॉइडेबल होता है, आवश्यक कदम होता है, ठीक है। आज जो मैं पोस्टर आपको दे रहा हूं, आज फिगर देख के आप समझ रहे हैं आइज डोनेशन पर मैं आपको दे रहा हूं। तो सबसे पहले आइज का मैं फिगर दिया हूं। अब इसी से रिलेटेड कुछ जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स होते हैं, हाईलाइट्स पॉइंट जो होंगे उसको मैं लिखूंगा, ठीक है। आराम से देखिए कि मैं कैसे कैसे लिखता हूं, ठीक है। आप भी उस तरह से, कोई जरूरी नहीं कि जो मैं सेम टू सेम लिख रहा हूं वो भी वही आप लिख सकते हैं। आपके माइंड में according to your kaput, according to your mind you can write any any line, ठीक है। कोई भी आप लाइन लिख सकते हैं जो आपको लगता है कि नहीं ये सही है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आइस का मैं फिगर दिया हूं और यहां से मैं लिखना शुरू कर रहा हूं। देखिए यहां से मैं लिख रहा हूं, कहीं फिगर के बीच से लिखना है डोनेट। देखिए donate your eyes, donate your eyes का मतलब हो गया अपनी आंखों को दान करें, ठीक है। For blind, for the blind, अंधों के लिए, फॉर द ब्लाइंड का मतलब हो गया अंधों के लिए। ध्यान समझेंगे, डोनेट का मतलब दान करें, योर आईज माने अपनी आंखों को, इंपेरेटिव सेंटेंस है और इंपेरेटिव सेंटेंस में अपना अपनी जो होता है वो हमेशा योर बनाया जाता है, ठीक है। जैसे चेंज योर शर्ट, अपनी शर्ट को बदल लो, होता है ना, तो वहां पर अपनी के लिए कहा रहा चेंज योर पेन, अपनी कलम को बदल लो। तो कभी भी इंपेरेटिव सेंटेंस हो तो इंपेरेटिव सेंटेंस में अपना अपनी जो आता है वो हमेशा योर होता है, ठीक है। तो कह रहा है डोनेट योर माने दान करो अपनी आंखों को, फॉर द ब्लाइंड मैंने किसके लिए, अंधों के लिए, ठीक है। और यहां से लिखेंगे एंड, और हो गया हेल्प माने सहायता करो, देम माने उन्हें, ठीक है, ऑब्जेक्टिव केस है, और सहायता करो उन्हें टू सी द वर्ल्ड का करने में, दुनिया देखने में, और सहायता करो उन्हें दुनिया देखने, और सहायता करो उन्हें देखने में किसको, दुनिया को। यहां लिखेंगे दस, इस तरह योर आईज, इस तरह आपकी आंख जो है विल सी माने क्या करेगी, देखेगी, विल सी माने देखेगी, द वर्ल्ड माने किसको, दुनिया को। इस तरह आपकी आंख जो है दुनिया को देखेगी। इवन Even after, even after your death, मतलब आपके मौत के बाद भी। इस तरह आपकी आंख जो है से इस तरह का, इस तरह आपकी आंख दुनिया देखेगी। इवन माने भी के सेंस में होता है, तो इवन आफ्टर your death माने आपके मौत के बाद भी। आप लिख सकते हैं यहाँ पर एक और लाइन लिख सकते हैं, you will be no more, you will be no more, अब आप नहीं रहोगे। और लास्ट में एक लाइन आप कैपिटल लेटर में सब चूंकि यहाँ से स्टार्ट किए हैं लिख सकते हैं डोनेट, एकदम सब कैपिटल लेटर में लिखिएगा donate, donate your, donate your eyes, donate your eyes, अपनी आंखों को दान करें। और जिस तरह से नोटिस एडवर्टाइजमेंट आप एक बॉक्स में बंद करते थे, उस तरह से इसको भी आप एक बॉक्स में बंद कर दीजिए। और देखना के बाद पोस्टर का मतलब फिगर देना अति आवश्यक है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या किए, एक पोस्टर लिखे किसके लिए, तो आइस डोनेशन के लिए आपने क्या किया, एक पोस्टर लिखा, ठीक है, समझ गए। यहाँ से आपको शुरू करना है फिगर के बीच मिड पार्ट से, इस तरह से आपको एक क्या करना, पोस्टर तैयार करना है। अगर इतना नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, सिर्फ उसको देखिए और आपको कुछ भी नहीं आता है तब भी आप पोस्टर लिख सकते हैं, आसानी से लिख सकते हैं। नोटिस का जहां पर क्वेश्चन नंबर थ्री में नोटिस आता है, उसी के अथवा में और में जो होता है एडवर्टाइजमेंट आता है, या उसी के और में आपको पोस्टर होते हैं। तो इस तरह से आपको बता रहे हैं। आगे देखिए, अगर आप कुछ भी नहीं जानते हैं पोस्टर से रिलेटेड, तो देखिए मैं आप आज के बाद आंख में उनके दम पोस्टर लिखेंगे, कैसे लिखना है ध्यान से देखेंगे इधर, ठीक है, मैं बता रहा हूं, देखना है सिर्फ, समझिए। ये आप इसको लिख लिए हैं, उतार लिए, आगे देखिए, चलिए देखिएगा आपको करना क्या चीज है इसे। तो कभी भी आप अगर पोस्टर लिखते हैं तो सबसे फर्स्ट में जो पोस्टर लिखते समय काम करना है वो आपको टाइटल देना है, जिसको आप हेडिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगर उतना पीछे वाला जो पढ़ा है वो अगर वो नहीं समझ में आया, वैसा अगर नहीं कर सकते हैं तो आज के बाद इसको आप इस मेथड को अपनाइए, आसानी से आप पोस्टर का कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। सबसे फर्स्ट में पोस्टर लिखते समय आपको क्या करना है, टाइटल देना है, टाइटल। उसके बाद आपको हेडिंग देना है, ठीक है। तो सॉरी, टाइटल या हेडिंग से एक ही चीज होता है, हिंदी में आप इसको कह सकते हैं शीर्षक, ठीक है, शीर्षक होता है। अच्छा, ये जो आपको होना चाहिए वो थोड़ा सा बोल्ड लेटर में आपको देना है, ठीक है, बोल्ड लेटर में। उसके बाद आपको क्या करना है कि हाईलाइट्स पॉइंट देना है, हाईलाइट्स हाईलाइट्स पॉइंट देना है। तो हाईलाइट्स पॉइंट में पॉइंट्स में क्या, जैसे यहाँ से आपको इस तरह से पॉइंट पॉइंट इस तरह से कर करके, ठीक है, बुलेट टाइप का इस तरह से आपको क्या करना है, देना है। जो आप जिस टॉपिक, ये, ये जो आप पॉइंट्स देख रहे हैं ये उसी टॉपिक से रिलेटेड होगा जिस टॉपिक को आप, जिस टॉपिक पर आप पोस्टर का कर रहे हैं, ड्रॉ कर रहे हैं, उसी टॉपिक पर आपको ये वाला लिखना, इस तरह से पॉइंट देना है। और लास्ट में आप लिख सकते हैं इशूइंग अथॉरिटी लिख दीजिए, इशूइंग अथॉरिटी, ठीक है, इशूइंग अथॉरिटी। और इस तरह से आपको क्या होगा, अथॉरिटी, अथॉरिटी, ठीक है, इशूइंग अथॉरिटी होगा। इतना चीज तीन काम कीजिए, पोस्टर लिखते समय सिर्फ तीन काम कीजिए, आपको आसानी से फाइव मार्क्स आप आसानी से इसको ले सकते हैं। देखिए सबसे पहले टाइटल, उसी को हेडिंग बोलते हैं, टाइटल लिखिए, हाईलाइट्स पॉइंट्स दीजिए, इशूइंग अथॉरिटी दीजिए। अगर पीछे मैं दो चार पोस्टर में बताऊं वो ना समझ में आया हो तो ये वाला काम कीजिए, वरना पीछे समझ में आया तो उस तरह से भी कर सकते हैं। देखिए ये आपका पोस्टर का मैंने थोड़ा सा फॉर्मेट बताया। आइए एक क्वेश्चन इसी पर लेकर के चलते हैं आपको, ठीक है। तो क्वेश्चन मैं लिया, देखिए क्वेश्चन लिखिए, लिखिए ड्रा अ पोस्टर। क्वेश्चन यहां से लिख सकते हैं कि draw, draw a poster, draw a poster in about, in about fifty words, fifty words highlighting, highlighting मतलब प्रकाश डालते हुए, लिख सकते हैं यहाँ पर हिंदी लिख सकते हैं, प्रकाश डालते हुए। Draw a poster in about fifty words highlighting dowry is a curse, दहेज का है अभिशाप है। ये आपका क्वेश्चन हुआ, ठीक है। डॉरी is a, ये आपका मेन क्वेश्चन का टॉपिक हुआ, इसी पर लिखना है, ठीक है। डॉरी is a कर्स, दहेज एक अभिशाप है। यहाँ पर कह सकता है कि you are कुछ भी दे सकता है, you are ना आपका नाम, ठीक है। You are मान लीजिए कि यहाँ पर है राजू, और कोई भी नाम दे सकता है रानी, ठीक है। इस तरह से आपका क्वेश्चन है। देख लीजिए क्वेश्चन समझ लीजिए। ड्रा का मतलब खींचिए, और पोस्टर, एक पोस्टर खींचिए, इन अबाउट फिफ्टी वर्ड्स, लगभग पचास शब्दों में। हाईलाइटिंग का मतलब उजागर करते हुए, प्रकाश डालते हुए, ठीक है। डॉरी कहाँ पर प्रकाश डालते हुए कि डॉरी is a कर्स, दहेज जो है एक अभिशाप है, उस पर आपको क्या करना, प्रकाश डालते पोस्टर में बता देना है, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट में मैं आपको बोला था कि बगल में यहाँ पर फिगर अदम जरूर लिखना है, इस तरह से फिगर दीजिए यहाँ पर। तो चलिए कोई भी एक फिगर बना दीजिए, ठीक है। सबसे फर्स्ट में तो आप हेडिंग दे सकते हैं यहाँ पर डॉरी is a कर्स। सबको अगर दिया हुआ है आपको किस टॉपिक पर लिखना है तो एक हेडिंग बना दीजिए आराम से, सब कैपिटल लेटर में लिख दीजिए। यहाँ पर लिखिए डॉरी, देखिए dowry is, dowry is a curse, dowry is a curse. इस तरह से मैंने कहा किया से आपको देखिए हेडिंग मैंने बनाई, इसको अंडरलाइन भी कर सकते हैं आप, हेडिंग इस तरह से बना देना है, ठीक है। चलिए हेडिंग मैंने बना दिया। यहाँ एक आप फिगर दे सकते हैं, फिगर अगर कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो एक बॉक्स बनाइए, ठीक है। बॉक्स बना करके इस तरह से आप क्या करें, लिख सकते हैं, या नहीं बॉक्स बनाया तो और अपना अपना स्टाइल से कोई भी बॉक्स बना सकते हैं, ठीक है। इस तरह से मैंने बना दिया, ठीक है। मैंने यहाँ पर स्टार बना दिया। चलिए इसमें कुछ ना कुछ हम लिख देंगे, ठीक है। यहाँ भी आप लिख सकते हैं इस तरह से, कोई भी ऐसे फिगर दे दीजिए, इसी तरह सा सेम फिगर एक ही होना चाहिए। इस तरह से मैंने क्या किया से एक फिगर आप बॉक्स, बॉक्स भी बना सकते हैं, अपना थोड़ा सा देखने में लगना चाहिए कि नहीं मैं कुछ लिख रहा हूँ, ठीक है। इसमें आप लिख सकते हैं, कोई भी लिख, कोई यहाँ पर कोई भी चीज़ लिख सकते हैं कि डॉरी is a कर्स तो हो गया। आप लिख सकते, चलिए यहाँ से लिख दीजिए डॉरी, ठीक है, dowry is an illegal, illegal, चलिए ठीक है। दहेज जो है, दहेज एक गैर कानूनी है, ठीक है। यहां पर और कुछ लिख सकते हैं इसमें, ठीक है। मैंने लिख दिया कि चलिए real man, real man don't, don't take dowry. चलिए इसका मतलब तो समझ गए कि रियल मैन जो होते हैं, वास्तविक आदमी जो होते हैं, ठीक है, वो दहेज लेते नहीं है। इस तरह से मैंने एक फिगर दिया है और इसी से आपको क्या करना है, जैसे जैसे मैंने बोला उस तरह से आपको करना है। चलिए एक बना लीजिए, कोई भी चीज़ टॉपिक बना लीजिए जो आपको दहेज के बारे में है। यहाँ से आप लिख सकते हैं कि डौरी, ठीक है, dowry is, dowry is an offence, an offence. Offence का मतलब जो आपका होता है वो आपका होता है कौन चीज, जिसको अपमान बोलते हैं, वो अपमान। तो दहेज क्या है, एक अपमान है। तो चलिए इसमें क्या क्या पॉइंट्स, अपमान में क्या क्या हो सकता है। चलिए तो दहेज लेना भी, दहेज मांग करना एक अपमान है। तो यहाँ से स्टार मार के पॉइंट बना के जो आपको बोले थे लिख दीजिए, यहाँ पर लिख दीजिए डिमांडिंग, सिर्फ आप लिख दीजिए, ठीक है, डिमांडिंग। चलिए डिमांडिंग हो गया। इस तरह से मैंने डिमांडिंग लिख दिया, ठीक है। ये आपको इसी से रिलेटेड, डॉरी से रिलेटेड और आपके माइंड में जो भी पॉइंट्स, ये नहीं कि मैं लिख रहा हूँ उसी को नहीं, आपको जो भी पॉइंट्स माइंड में आ रहा है उसको लिखते चलिए, ठीक है। आप यहाँ पर लिख सकते हैं giving, giving and taking, giving and taking, ठीक है, मतलब इसका देना और लेना, ये भी एक है, अपमान है। चलिए और कुछ भी लिख सकते हैं, पनिशमेंट, इसमें क्या है, सजा भी है, पनिशमेंट है, सजा भी है। और कुछ पॉइंट्स आप दे सकते हैं, ठीक है, कोई कोई भी चीज़ आप लिख सकते हैं कि अगेंस्ट, अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, ठीक है, मतलब मानवता के का है, खिलाफ है। देखिए जो मैंने आपको बताया था, सबसे फर्स्ट में टाइटल मैंने दिया, टाइटल तो फिगर एकदम अनअवॉइडेबल है, ठीक है, गिविंग फिगर is unavoidable, आपको फिगर देना आवश्यक। उसके बाद मैंने बोला कि टाइटल जो लिखे है उसी से रिलेटेड आपको पॉइंट्स बना देना है। देखिए मैंने पॉइंट्स बना दिए, जो भी आपको यही पॉइंट को जरूर किया मैं सेम टू सेम बनाया हूँ, वही पॉइंट्स आपको बनाना है। जो भी आपको दहेज से रिलेटेड, डॉरी सिस्टम से रिलेटेड कोई भी आपके माइंड में आपको अगर पॉइंट्स आते हैं तो आप उसी को बनाएं, ठीक है। अब यहाँ पर एक लिख सकते हैं कि issued, issued in the public interest, public interest, ठीक है, ये एकदम हमेशा लिख दीजिए, ठीक है। और नीचे आप कर दीजिए कि, अ, ये हो गया क्या, नेम ऑफ अथॉरिटी, ठीक है, नेम ऑफ अथॉरिटी या नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या इशूइंग अथॉरिटी जिसको बोलते हैं, ये हो गया। और भाई आप क्या है, तो आप या तो राजू या रानी कोई भी लिख सकते हैं, तो भाई रानी लिख सकते हैं आप। यहाँ पर हो गया आपका इस तरह से एक कंप्लीट पोस्टर। फिगर दो, फिगर में कुछ ना कुछ लिखो, कोई भी फिगर बना सकते हैं, ठीक है। उस तरह से आप टॉपिक दीजिए, मेन जो आपका टाइटल वो दीजिए, टाइटल के बाद पॉइंट्स बनाइए और इस तरह से नेम ऑफ इशूइंग या नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या इशूइंग अथॉरिटी के बुक से कंप्लीट कीजिए। इस तरह से मैंने आपको पोस्टर बताया जो आप अपने माइंड से लिख सकते हैं। तो हेडिंग देला के बाद उसी से रिलेटेड सिर्फ पॉइंट्स बनाइए। पीछे भी मैंने बहुत सारे पोस्टर बताया है, आपको उसको ना समझ में आया होगा तब इस तरह से आप कर सकते हैं, वो भी सही है। ये तो खैर बहुत अच्छा है, इस तरह से आप करिएगा तो और आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। ये मेरा, मैंने आपको सिर्फ पोस्टर बताया। अगले क्लास में मैं आपको लेटर शुरू करूंगा जो कि आपको लॉन्ग कॉम्पोजिशन में 10 मार्क्स का आता है। तो लगातार if you want to watch the next episode then to be continued for watching next episode. That's all for today.